नमस्कार, मैं हूं राधिका राज और आप देख रहे हैं Kesaria News.
केंद्रीय रेल राज्य मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू ने बीते दिनों मीडिया कर्मियों के सवालों का जवाब देते हुए राहुल गांधी को लेकर एक विवादित बयान दिया था। उन्होंने राहुल गांधी को देश का नंबर वन टेररिस्ट करार दिया था। इसके बाद राजस्थान कांग्रेस प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू पर निशाना साधा है। क्या है वो बयान और बयान पर पलटवार करते हुए सुखजिंदर सिंह रंधावा ने क्या कुछ कहा है, बताएंगे आपको इस वीडियो में। केंद्रीय मंत्री और भाजपा नेता रवनीत बिट्टू के राहुल गांधी पर दिए गए बयान पर उन्होंने कहा, उनका दिमाग ठीक नहीं है, उन्हें इलाज की ज़रूरत है। राहुल गांधी ही थे जिन्होंने रवनीत बिट्टू को पगड़ी पहनने के लिए कहा था, क्योंकि वो कभी पगड़ी नहीं पहनते थे। उन्होंने ये कहकर अपने दादा बेअंत सिंह की पगड़ी पर दाग लगाया है। तो वहीं सुखजिंदर सिंह रंधावा ने बिट्टू पर जवाबी हमला करते हुए कहा, वो आज कहते हैं कि कांग्रेस की वजह से पंजाब में आतंकवाद पनपा। इस बयान से ये अपने दादा सहित पूरी फैमिली को शर्मसार कर रहा है। जिस बेअंत सिंह की हत्या तक आतंकवाद की वजह से हुई हो, इसके परिवार ने कांग्रेस में पीढ़ियां गुजार दी, आज ये उसे सीख दे रहा है। गौरतलब है कि राजस्थान से राज्यसभा सांसद और मंत्री रवनीत सिंह बिट्टू ने राहुल गांधी पर विवादित बयान देते हुए कहा था कि कांग्रेस नेता ने सिखों को बांटने की कोशिश की है। आगे कहा था, सिख किसी दल से जुड़े नहीं हैं, ये चिंगारी लगाने की कोशिश है और राहुल गांधी एक नंबर के टेररिस्ट हैं, उन पर तो इनाम होना चाहिए। राहुल गांधी विदेश में जाकर देश के बारे में हमेशा उल्टी सीधी बातें करते रहते हैं, उनको प्रैक्टिकल समझ नहीं है। आज तक उन्हें मजदूर और मोची का दर्द नहीं पता है। आधी से ज्यादा उम्र निकल चुकी है, वो नहीं समझते कि इससे उनका मजाक बनता है। बता दें कि अभी तक राहुल गांधी ने इस बयान पर टिप्पणी नहीं की है। ऐसे में देखना ये होगा कि राहुल गांधी इस कड़वाहट भरे बयान पर कैसे पलटवार करते हैं।
फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखिए Kesaria News.